जो मेरे चांत ये कहिए हैं वो उससे कड़ी लोगों को सजा मिलना चीए राजदानी राइपुर में पिछले दिनों एक यूवक का अपारंड कर उसके जाथ बेदम मारपीट करके उसको वीडियो वाइरल करने वाले चार यूवकों को पुलिस ने दिल्ली से गरफतार किया है बताया जा रहा है कि ये वो ही चारो यूवक है जो जिन्होंने उस यूवक के बेदम पिटाई की थी बेजबॉल के बल्ले से मंदिर असवादी लाके मिले जाके और उसको मरा समझ कर उसको छोड़ दिया था उसके बाद ये भारदाद के बाद जो है दिल्ली फरार हो गए थे और उसके बाद आई बीसी 24 ने इस खबर को बड़ी पुरमुकता से दिखाया था उसके बाद हरकत में पुलिस आई और आने के बाद एक विशेश टीम जो है वो दिल्ली रवाना की गई और उसके बाद इनको गिरफतार किया गया है बदाया जा रहा है कि ये चारो जो यूवक हैं ये अपरादी प्रवक्तिक है और अभी पुलिस ने इनके इनके इलाके में देशत कम करने के लिए जुलूस निकाला है और ये अभी बरस्ते पानी में इनका जुलूस निकाला जा रहा है आप देख सकते हैं ये जो जुलू कुझ सालम खुद से थे रूका ऊचली मेंगे लेके दरी गैए आहं बूठ के विद्ध मंदिर करें करें यहां इता सकते बाद मातने हां किया। में पैदा लशा घर के पास है बुद्ध चोक से वहां ले जाने के बाद तीन चार लोग पहले से अंदर में थे सर और ले जाने के बाद ले के गया तो फिर वहां मारना चालू का दे बेस इस्टीक से चाकोई का लिए बड़ा-बड़ा और दारू का सीशी उसमें मारने का सर पिछिए कार के पिछे बान के घिश ला दिया था पुरा यह चोट लाने के बाद वहां फिर मेरे को और भी मारे बेशिच चाकोई को से पूरा पुरा इसमें मारने के बाद पिर वहां मेरे को खेत ने भीक दिए ते रात दर पुरा अधर आज इनका जब ग्रफतार हुए और दूरूस नीकाला है पुलिए क्या करना चाहते हो चाहिए चाहिए सर मानता चाहता हूं तो यह इन लोको सजा पढ़ना चीह अच्छे से जो मेरे साथ यह कहिए है वो उससे कडिक उनलोको सजा मिलना चीह संकर सिंग्धापूर कैमरा में लखन शर्मा के साथ तैसीन जैदी आई पीची टॉनिफोर रायपूर